स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई वीडियो में। मैं रितेश शर्मा। तो जैसा कि पोषण ट्रैकर ऐप में जब आप लोग किसी भी बच्चे का आधार वेरीफाई कर रहे होंगे तो आप लोगों का आधार वेरीफाई नहीं हो पा रहा होगा, या फिर जब आप लोग बच्चे के माता या पिता का आधार नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के सबमिट कर रहे होंगे तो सबमिट तो हो जा रहा होगा, लेकिन जब आप लोग आधार वेरीफाई करने जा रहे होंगे तो वहाँ पे आधार नंबर नहीं दिखाता होगा, या फिर कुछ भी चेंज किए होंगे तो वहाँ पे शो नहीं करता होगा। तो इस प्रकार की प्रॉब्लम जो है वो क्यों आ रही है और बच्चे के माता या पिता का आधार सबमिट करने के कितने टाइम बाद आपका जो आधार वेरीफाई है वो कंप्लीट होगा, इसी प्रकार के जो कमेंट है वो आंगनबाड़ी बहनों के द्वारा पूछे जा रहे हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम आपको पूरा प्रोसेस समझाएंगे, आधार वेरीफाई से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण जानकारियां हैं वो आपको हम इस वीडियो में बताएंगे, और साथ ही साथ जो आधार वेरीफाई करने का जो डेट है वो कब तक बढ़ाया गया है इसके बारे में भी हम इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को आप लोग पूरा देख लीजिएगा। वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों को पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, और जो भी आंगनबाड़ी बहनें हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ली हैं उनको तहे दिल से धन्यवाद। और जिन्होंने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऑल का नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। जैसे कि अभी आप लोग देख पा रहे होंगे कि 14.3 का जो न्यू वर्जन आया हुआ है, अगर आप लोग उस न्यू वर्जन को अपडेट नहीं किए होंगे तो पहले आप लोग प्ले स्टोर में जाइए और वहां से 14.3 का जो न्यू वर्जन है उसको अपडेट ज़रूर कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे जो बेनिफिशरी वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, सबसे पहले हम यहाँ पे बेनिफिशरी वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे। तो उसके बाद यहाँ पे 3 से 6 साल वाले बच्चे की कैटेगरी को ओपन करेंगे और आप लोग यहाँ पे ध्यान से समझिएगा कि ये जो आधार वेरीफाई का नियम है वो किस प्रकार से काम कर रहा है। अभी जो 14.3 का जो न्यू अपडेट आया है, जैसे कि इसमें जो दूसरा अपडेट आया था कि न्यू रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो पॉपअप मैसेज है वो चेंज हो चुका है। जैसे कि आप लोग प्रोफाइल अपडेट भी करेंगे तो उसमें भी जो पॉपअप मैसेज दिखाएगा, तो सम टाइम बाद जो यहाँ पे मैसेज दिखा रहा है अगर कुछ चेंज कर रहे हैं तो इसी के कारण आप लोग का आधार वेरीफाई करने में प्रॉब्लम आ रही है। जैसे कि यहाँ पे हमने एक दिन पहले जितने भी लाभार्थियों का आधार वेरीफाई है वो किया है, तो इस प्रकार से यहाँ पे वेरीफाई दिखा रहा है। और जैसे कि अगर आप लोग अनवेरीफाइड वाले बच्चे का आधार वेरीफाई करेंगे या कुछ भी चेंज करेंगे तो आपको यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आएगी, चलिए हम आपको बता देते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम छः माह से तीन साल वाले बच्चे की कैटेगरी को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे हम थ्री डॉट पे जाएंगे। थ्री डॉट पे जाने के बाद यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट पे क्लिक करेंगे।
और जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि इस बच्चे के पिता का हमने यहाँ पे आधार नंबर डाला है, जो कि आधार नंबर यहाँ पे सही होना चाहिए आधार के अनुसार। डेट ऑफ बर्थ भी आपका सही होना चाहिए। और यहाँ पे जो आधार पे उस बच्चे के पिता का नाम है, अगर आपने पिता का आधार डाला है तो पिता का नाम भी आपको यहाँ पे सही सही भर लेना होगा और मिलान करके भर के सबमिट कर दिए होंगे तो आपका एक दिन के बाद यहाँ पे दिखाई देगा। क्योंकि अभी जो अपडेट आप लोग देख पाएंगे 14.3 में जो दूसरा अपडेट आया था कि सम टाइम बाद अगर आप लोग आ, कुछ भी अपडेट करते हैं या न्यू रजिस्ट्रेशन करते हैं तो कुछ टाइम बाद आपका वहाँ पे जो भी आप लोग चेंज किए होंगे या जो भी न्यू रजिस्ट्रेशन कर रहे होंगे तो वहाँ पे आपका एक दिन बाद यहाँ पे शो कर रहा है। जैसे कि अगर एक दिन बाद अगर आप लोग इस बच्चे का सारा चीज़ सही सही डाल के यहाँ पे वेरीफाई वाले पे क्लिक करेंगे तो आपका आधार वेरीफाई आसानी से हो जाएगा। और जैसे कि आधार के अनुसार जो भी आपने चेंज किया होगा नाम या फिर आपने आधार नंबर गलत डाला होगा फिर से चेंज किया होगा, तो एक दिन बाद आप यहाँ पे चेक करेंगे कि आधार के अनुसार यहाँ पे वो नाम दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है, वो आधार संख्या दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है, वो डेट ऑफ बर्थ आधार से मिलान करके देखिएगा कि वो आधार संख्या दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है। अगर सभी चीज़ आधार से इस प्रकार से मिल जाता है तो आप यहाँ पे आधार वेरीफाई करेंगे तो आपका आधार वेरीफाई हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। कुछ भी गलती होगा तो आपका यहाँ पे एरर फुल करके आ जाएगा। तो आपको फिर से क्या करना है, प्रोफाइल अपडेट में चले जाना है और प्रोफाइल अपडेट में जाने के बाद फिर से आपको वहाँ पे जो भी गलत आपने एंट्री किया होगा उसको आप लोग ठीक करेंगे। जैसे सबमिट करेंगे तो आपका सम टाइम लिख के कुछ मैसेज आएगा, तो आपको फिर से एक दिन का वेट कर लेना है। यानी कि कुछ भी चेंज करते हैं या कुछ भी आप उसमें आधार डालते हैं तो आपको एक दिन का यहाँ पे समय लेना होगा। एक दिन के बाद ही आप लोग इस प्रकार से जो भी बच्चे का आधार वेरीफाई है वो कंप्लीट कर पाएंगे। और जैसे कि हम आपको बताते चलें कि जो आधार वेरीफाई का जो डेट है वो अभी फ़िलहाल नहीं बढ़ाया गया है, क्योंकि अभी जो पंद्रह तारीख तक आप लोगों को विभाग की ओर से नोटिस मिला होगा कि पंद्रह तारीख तक सभी आंगनबाड़ी बहनों को जितने भी पोषण ट्रैकर ऐप में लाभार्थी हैं उनका आधार वेरीफाई कर लेना है। तो अभी इस प्रकार की जो प्रॉब्लम आ रही है तो हो सकता है कि आगे चल के इसका डेट भी बढ़ाया जाए, लेकिन आप लोगों को क्या करना है, पंद्रह तारीख से पहले ही जितने भी लाभार्थी हैं उनका आधार वेरीफाई हंड्रेड परसेंट कर लेना है। अभी थोड़ा सा समय लग रहा है, सर्वर के कारण भी आप लोगों की जो पोषण ट्रैकर ऐप में बच्चों का आधार वेरीफाई है, किसी का भी आधार वेरीफाई है, वो जल्दी नहीं हो पा रहा है। तो आप लोग ट्राई करते रहिए, आप लोगों का हंड्रेड परसेंट आधार वेरीफाई हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आज की ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।